दोस्तो ब्रिटेन में बीयर कमपणी की बोतल में हिंदू देवी देवताओं की तस्वीरे चापी गई हैं जिसको लेकर लोगों ने मांग किये कि जल्दी से जल्दी इस कमपणी के प्रोड़क्ट को बंद करें तो आपको बता दे कि भारत में यदि हिंदू सांस्कृती के साथ जरा सी भी छेड़ छाड़ की जाती है तो बड़े स्तर पर विरोध शुरू हो जाता है और इसका असर जो है अब विदेशों में भी दिखने लगा है और वहां के रहने वाले हिंदू समुदाय के लोगों ने भी इस अपती जना घटना पर विरोध किया है तो बात कुछ ऐसी है कि ब्रिटेन की एक शराब कमपणी जिसका नाम है मंडला तो ये बियर बॉटल की कमपणी ने क्या किया है कि हिंदू देवी देवताओं की तस्वीरे इन्होंने चापी हैं अपने बियर के बॉटल में जैसे कि आप इस इमेज को देखी सकते हो और इसको लेकर कि विरोध शुरू हो गया है मतलब जो ब्रिटेन में रहने वाले जो हिंदू वर्क के लोग हैं इस मुद्दे पर जोरदार तरीके से प्रदर्शन कर रहे हैं और मांग कर रहे हैं कि कमपणी अपने प्रोड़क्ट को बंद करे या वापस इस चीज को हटा दे और आपको बता दे कि ये ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है बलकि ये पहली भी हो चुक है पिछले साल 2021 में भी दक्षन पशिम फ्रेंच में ग्रेनेट सुर गौरन नामक एक फ्रांसी शराब की कमपणी ने शिवा बियर लॉंच की थी जबकि इसका भी विरोध हुआ था साल 2018 में भी डर्वी शराब कमपणी की खूब आलोचना हुई थी और इस प्रोडक्ट को जो है बंद करने की मांग कर डाली थी बात करते कमपणी मंडला बियर के नाम से जो बियर बेचे जा रही है इन लोगों ने भी यही काम किया है हिंदू देवी देवताओं की तस्वीर शापी है अब ये सब चीज को देखते हुए इन साइट यूके ने इसे ले करके कहा है कि ये बेहद शर्मनाक और डिस्रिस्पेक्ट करने वाली चीज़े हैं हिंदू के प्रती और वही इस मामले पर जो मंडला बियर कमपणी है उसका ये कहना है उसका ये दावा है कि ये कमपणी जो है ये बियर 18 सेंच्वरी की जो परंपरा से निकली है और मूल रूप से ये भारत में इस ते जो पहले जो बिटिशर्स थे उनके सैनिकों के लिए ये बनाई गई थी और इस बियर में कड़वाहट और अलकोहल की मात जादा थी तो दोस्तों आप लोग क्या सोचते हैं इस मंडला जो बियर कमपनी है इसके बारे में कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताईए क्योंकि बाकी किसी अगर धर्म या रिलिजिन के उपर अगर कोई भी एक कार्टून भी बना करके किसी आधर रिलिजि पैनल को जरूर सब्सक्राइब करें